नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि लाल किताब के अनुसार meen rashi का भविष्यफल क्या कहता है 2023 में। वैदिक ज्योतिष से अलग लाल किताब ज्योतिष क्या कहती है meen rashi के बारे में, वर्ष 2023 में कैसा रहेगा meen rashi का भविष्य, क्या meen rashi वाले सफल हो पाएंगे, क्या पूरा वर्ष शुभ रहेगा या फिर मिला-जुला रहेगा, नौकरी, करियर, व्यापार, विवाह, वैवाहिक जीवन में क्या कुछ घटने वाला है। आइए जानते हैं लाल किताब की विद्या के अनुसार आपकी राशि का राशिफल। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल प्रथमेश ज्योतिष को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। meen rashi के लिए करियर और नौकरी की बात करें 2023 में तो करियर और नौकरी में आपको इस वर्ष अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी प्रशंसा होगी, आपका अनुभव आपके काम आएगा। meen rashi पर बृहस्पति और शनि के प्रभाव के चलते नौकरी के हालात आपके अच्छे रहेंगे, आपकी पदोन्नति के भी योग बनेंगे। अगर meen rashi के व्यापार की बात कर ली जाए तो 2023 में यदि आप व्यापारी हैं तो ये वर्ष आपके लिए शानदार रहने वाला है। व्यापार का विस्तार तो होगा, नई साझेदारी भी आपकी बन सकती है। हालांकि आपको लेन देन में सावधानी रखनी होगी। अगर आपके दाम्पत्य जीवन की बात की जाए तो मैरिड लाइफ में 2023 में meen rashi वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में सुधार होने की भी संभावना है। आपका अपने जीवन साथी से मन मुटाव दूर होगा, गलतफहमियां दूर होंगी और आपसी प्रेम भी बढ़ेगा और साझेदारी भी मजबूत होगी, प्रेम बढ़ेगा और यात्रा के योग भी बनेंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो इस साल विवाह के योग की पूरी संभावना है। आपका अच्छा व्यवहार परिवार में खुशियां कायम रखेगा। अगर meen rashi की सेहत को ले लें तो 2023 में सेहत की दृष्टि से ये वर्ष मध्यम है। खान पान पर ध्यान देना आपके लिए बहुत जरूरी होगा और मानसिक तनाव से आपको दूर रहना होगा। आपकी आर्थिक स्थिति की बात की जाए, आपको धन की आमद बहुत होगी और आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे, लेकिन आपको फिजूल खर्ची पर रोक लगाकर धन का सदुपयोग करना सीखना होगा। बेहतर जगह निवेश करेंगे तो भविष्य आपका सुरक्षित रहेगा। अगर लाल किताब के उपाय की बात करें, क्योंकि लाल किताब के उपाय बड़े ही असरदारक और कम खर्च वाले और आसान होते हैं, तो meen rashi वालों के लिए 2023 शुभ रहे, इसके लिए आप मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें और गरीबों को हलवा बांटना आपके लिए शुभ रहेगा। गुरुवार का उपवास आप कर सकते हैं और केसर का तिलक आपको लगाना चाहिए। शनि के प्रभाव से बचने के लिए शनि के मंदे कार्यों से दूर रहकर शनिवार को शनि मंदिर में छाया दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आए, अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।